Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम छः से आठ इंच के yugal Sarkar जी के लिए ड्रेस बनाने जा रहे हैं। आज हम उनकी ड्रेस पैंट के साथ बनाएंगे। तो सबसे पहले हम अपनी पैंट बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हम एक इस तरह से नॉट ले लेंगे और इकतीस चेन बना लेंगे, थर्टी वन चेन। देखिए, यहाँ पर हमने तीस चेन ली थी और एक हमने यहाँ पर ये तीन चेन लेकर डबल क्रोशिया बना लिया। तो टोटल हमारे इकतीस डबल क्रोशिया बनेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर हम नेक्स्ट वाली चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो टोटल ये हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। अब हम एक चेन लेंगे। ये हम फर्स्ट राउंड डोरी डालने के लिए बना रहे हैं, तो इसलिए हम इसमें एक चेन लेंगे और यहाँ पर हम एक चेन स्किप करके नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बना लेंगे और फिर से हम एक चेन ले लेंगे। देखिए, यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं, बट यहाँ पर बीच में हम दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। आ, एक चेन ले ली, एक चेन हम यहाँ पर स्किप करेंगे, नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए, एक, दो और फिर से एक चेन लेकर यहाँ पर हम एक चेन स्किप करके नेक्स्ट दो चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए, इसी तरह से हम अपने इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए, ये लाइन हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम अपनी नेक्स्ट वाली लाइन स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, तीन चेन लेंगे, तीन चेन लेकर वर्क को टर्न करेंगे। अब हमें हर चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए, एक, फिर से एक बार। देखिए, अब हमें नेक्स्ट रो में कुछ नहीं करना है। अब हमें केवल सिंपल एक हर चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाकर इस राउंड को कंप्लीट करना है। और एक और नेक्स्ट लाइन, मतलब इसके बाद हमें एक रो और इसी तरह से कंप्लीट करनी है। तो टोटल हमारी तीन रो हो जाएंगी। एक एक बार डबल क्रोशिया बनाकर दो रो बनानी है। अब देखिए, अगर आपके कान्हा जी बड़े हैं या और छोटे हैं तो आप उनकी कमर के साइज़ के अकॉर्डिंग अपने स्टिच कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस थोड़ा सा लूज रखना होता है हमें। देखिए, यहाँ पर हमने दो लाइन बनाकर कंप्लीट कर ली है। ये हमने केवल एक एक बार डबल क्रोशिया के साथ में बनाकर कंप्लीट की है। देखिए, अब हम अपनी थर्ड रो स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, थर्ड रो से हमें क्या करना है, यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे, इसको टर्न कर लेंगे।
अब देखिए हमें इसके हाफ स्टिच को बनाना है पहले। तो हमने यहाँ पर टोटल थर्टी वन लिए हैं, तो हम एक स्टिच को बीच में छोड़ेंगे, फिफ्टीन फिफ्टीन को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो पहले हम अपने पंद्रह डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक तीन की चेन हो गई, एक ये डबल क्रोशिया बना लिया, दो तीन चार पंद्रह। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। ये हमने पंद्रह डबल क्रोशिया को ही बुनना है। अभी हमें आगे हमें इधर की इधर के पार्ट को हम दोबारा में बनाएंगे। तो देखिए अब हम फिर से तीन चेन लेकर वर्क को टर्न कर लेंगे, दो तीन। ये देखिए अब हमें क्या करना है, हमें हर थर्ड चेन के ऊपर, थर्ड चेन पर हमें एक एक स्टिच दोनों साइड से हटाना है। देखिए यहाँ पर हमने ये पहली चेन के ऊपर हमने तीन तीन चेन ले ली, तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया। देखिए अब हम क्या करेंगे, एक चेन को ड्रॉप करेंगे और सेकंड वाली चेन में जाकर डबल क्रोशिया बना लेंगे। बारह। अब हम एक बार इस लूप में बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हम चेन स्किप करेंगे और इस लूप में हम एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो टोटल हमारे ये दो कम हो गए, यहाँ पर हमारे इस रो में थर्टीन डबल क्रोशिया बन गए। अब हम थर्टीन डबल क्रोशिया के ऊपर थर्टीन ही बनाएंगे। इस साइड हम कोई भी स्टिच को घटाएंगे नहीं, पूरा थर्टीन के ऊपर हम थर्टीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए सेकंड रो हमने बना लिए। यहाँ पर हमने टोटल अपने थर्टीन डबल क्रोशिया के ऊपर थर्टीन डबल क्रोशिया बना लिए हैं। देखिए यहाँ पर हमने तीन चेन ली है और तीन चेन लेने के बाद में देखिए अब हमें क्या करना है, हमें एक फिर से घटाना है। इस बार हमने यहाँ पर दो घटाए थे, इस बार हमें एक घटाना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, हम स्टार्टिंग में नहीं घटाएंगे, दो, यहाँ से हम हर चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए अब हम लास्ट में एक चेन के ऊपर नहीं बनाएंगे, सीधा इस लूप में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए एक हमारा यहाँ पर कम हो गया। फिर से हम तीन की चेन लेंगे और तीन चेन लेकर जैसे हमने यहाँ पे घटाया इसी तरह से हम एक स्टिच यहाँ पर कम कर देंगे। देखिए इस रो में हमारे पास बारह डबल क्रोशिया है, अब इस वाली रो में हमारे पास ग्यारह डबल क्रोशिया रह जाएंगी। देखिए फर्स्ट में हमने एक ही लाइन के ऊपर दो स्टिच इसलिए कम किए थे क्योंकि हमारी शेप स्टार्टिंग से दोनों तरफ से सेम आएगी।
क्योंकि हमें इसको पेंट स्टाइल बनाना है तो हमें ऊपर से थोड़ा सा शेप देने के लिए यहाँ पर हमने एक साथ स्टिच को कम किया था। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। अब हम ये नेक्स्ट लास्ट वाले लूप में डालकर एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन चेन लेंगे। अब हम अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग इसको कोई भी स्टिच अब हमें कम नहीं करना है, हम अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग इसको बना लेंगे जितनी भी हमारे कान्हा जी की लेंथ है। और इसी तरह से हम ये साइड बनाएंगे। पंद्रह स्टिच के साथ में स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट रो में हम दो स्टिच कम करेंगे, फिर हम दो लाइन में हम एक एक स्टिच कम करेंगे और इस तरह से हम इसको बना लेंगे। ये देखिए, इसके हमने दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। ये हमारे छः से आठ इंच के कान्हा जी के लिए। तो देखिए यहाँ पर हमने कितने राउंड बनाए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात राउंड हमारे ये इसके नीचे हैं और ये तीन हमारे ऊपर थे। टोटल हमारे दस राउंड हैं। जहाँ से हमने अलग किया है पार्ट उसके बाद हमारे ये सात राउंड है। देखिए अब हम इसकी किनारी बनाएंगे। आप चाहें तो पहले अपने कान्हा जी को इस तरह से आप पहनाकर देख सकते हैं कि ठीक है या नहीं, इस तरह से। चलिए अब हम अपनी किनारी बनाते हैं। तो देखिए किनारी बनाने के लिए हम किसी भी चेन से अपना धागा स्टार्ट कर लेंगे। ये देखिए फर्स्ट वाले लूप से हम इधर से धागा अपना स्टार्ट करेंगे, एक चेन लेंगे और अब हमें यहाँ पर दो बार सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, एक, दो। फिर से नेक्स्ट लूप में आ जाएंगे और फिर से हम दो बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हम अपनी इस किनारी को यहाँ तक दो दो बार सिंगल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हमें दो दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। देखिए यहाँ तक हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बना लिए हैं हर लूप के अंदर। अब हम देखिए इसके कॉर्नर पे आ गए हैं, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हम एक चेन लेंगे और अब हम एक बार सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे। देखिए दो हमने इधर बनाए थे, एक हमने इस साइड बनाया है। अब हम हर चेन के अंदर, अब हम यहाँ पर लूप में नहीं लेंगे, हर चेन के बीच से हम इस तरह से क्रोशिया हुक को डालकर एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमें चेन के बीच से लेना है। देखिए ये देखिए, यहाँ पे हमने हर लूप के बीच से दो दो बार सिंगल क्रोशिया बनाए हैं, बट ये नीचे वाली लाइन में हमने हर चेन के अंदर एक एक सिंगल क्रोशिया किया है। और फिर से हम इस राउंड पे यहाँ तक दो दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और यहीं से हम रिपीट इसको यहाँ से इस तरह से इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये हमने किनारी बना ली है इस ड्रेस की। अब देखिए, अगर आपके कान्हा जी आप इस तरह से सिल के पहनाते हैं तो आप इस तरह से इसको यहाँ से सिल सकते हैं, बट ज़्यादातर कान्हा जी के लेग्स जॉइंट होते हैं तो उनको इस तरह से सिल के ड्रेस नहीं पहनाई जाती है, तो आप उसको इस तरह से रख सकते हैं। देखिए, मैं धोती स्टाइल में पैंट बना रही हूँ तो मुझे यहाँ पर जो फ्रंट पार्ट होता है धोती का वो भी बनाना है। ये ऑप्शनल है, आप अगर चाहते हैं बनाना तो बना सकते हैं, वरना आप इस तरह से भी इसमें डोरी डालकर ही आपकी धोती पैंट कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए, अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा सेंटर वाला डबल क्रोशिया है उसके दो स्टिच इधर और दो स्टिच इधर से हमें अपना ये फ्रंट पार्ट स्टार्ट करना है। तो देखिए, एक दो तीन, ये दो हमें इधर से स्टार्ट करना है। तो यहाँ से धागा लिया, इस तरह से निकाला, एक दो, हमें एक ही स्टिच से निकालना है धागा, तीन। देखिए हमें केवल एक ही जो पहला हम स्टिच उठाते हैं उसी को इस तरह से निकालना है, चार, पाँच। ये देखिए यहाँ पर हमने ये पांच स्टिच को ले लिया है। अब हमें क्या करना है, देखिए देखिए हम दो दो करके ड्रॉप करेंगे, दो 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 दो, और फिर हम एक इस तरह से चेन ले लेंगे। देखिए अब हम पहले वाले लूप से धागा लेंगे, इस तरह से लेंगे, फिर हम फिर सेकंड वाले लूप से लेकर फिर से एक धागा इस तरह से निकाल देंगे, फिर थर्ड वाले लूप से लेंगे चार, पाँच। देखिए अब हमारे पांच धागे हो गए हमारे इस क्रोशिया हुक पर। स्टार्टिंग में भी हमने पांच ही लिए थे। अब हमें क्या करना है, इस वाले लूप में हम दो बार लेंगे, छः हो गए। ड्रॉप हमें इसी तरह से करना है, दो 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 और दो। देखिए अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट वाले लूप में एक धागा लिया और फिर से हमें एक बार और ले लेंगे। उस इस बार हमने इधर इंक्रीज किया था, अब की बार हम इधर इंक्रीज करेंगे। एक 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 और दो को इधर से एक एक बार उठाना है और इधर से हमें दो दो स्टिच को ड्रॉप करना है। ये देखिए एक एक, देखिए पहले हमने इधर दो लिए थे, इस बार हम इधर इस वाले स्टिच में दो स्टिच को लेंगे। देखिए सेम लूप में दो बार और फिर से हम दो दो स्टिच को ड्रॉप करेंगे। तो ये देखिए ये जो हमारी शेप है वो इस तरह से आने लग जाएगी। तो हमें इसको इसकी लेंथ तक या फिर हम इसके लेंथ से थोड़ा सा ऊपर हम ये दो लूप को ऊपर तक भी हम इसको रख सकते हैं। तो हम इसको इस तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। एक बार हम इधर इंक्रीज करेंगे और दूसरी बार हम इधर इंक्रीज करेंगे। ये देखिए जब हम स्टिच इंक्रीज करते हैं तो हमें ये ध्यान रखना होता है कि हमारी शेप दोनों तरफ सेम आ रही है या नहीं। कभी-कभी क्या होता है कि हम इधर वाले स्टिच में से हम ये धागा निकालते हैं तो इधर हमारा ऑलरेडी इस इंक्रीज हो जाता है और इधर हम एक बार ड्रॉप कर देते हैं तो शेप हमारी इस तरह से आना आने लग जाती है। देखिए जैसे कि इधर हमारा ये फर्स्ट वाला स्टिच है तो ये ऑलरेडी इंक्रीज हो गया है, बट इधर जब हम एक बार इंक्रीज करेंगे और एक बार नहीं करेंगे तो शेप हमारी इस तरह से टेढ़ी होती जाएगी, इस तरह से। तो देखिए हमें ध्यान ये रखना है कि अगर इधर हमारी शेप ठीक आ रही है बिना इंक्रीज करे तो हमें केवल इधर हर हर लाइन के ऊपर इंक्रीज करना है।
देखिए, क्योंकि हमारी ये लाइन जो है इसके पास हमारी ये पहले स्टिच के ऊपर एक चेन है ऑलरेडी और हमने इसी के अंदर से अगर ले लिया तो ये हमारा इंक्रीज हो जाता है। अगर यहाँ से ले रहे हैं तो हमारा इंक्रीज नहीं होगा। तो देखिए इस चेन से हमने लिया इस तरह से धागा, फिर नेक्स्ट वाली चेन से लिया, फिर नेक्स्ट, ये देखिए। अब देखिए आप यहाँ पर हमारी ये जो चेन है यहाँ पर हमारे पास एक स्टिच है और यहाँ पे हमने इस लूप के बीच से लिया है तो ये साइड में हमारे पास कोई भी स्टिच नहीं है, तो हमें इस चेन से एक बार और लेना है। ये देखिए, तो ये हमारा एक स्टिच और बन गया यहाँ पर। ये देखिए, अब ये जो हमारी जो इसकी चौड़ाई है ये आपको खुद अपने हिसाब से देखनी होगी, क्योंकि बड़ी ड्रेस है तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा चौड़ा हो जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपको लगता है कि आपको इतना ही चौड़ा चाहिए तो उसके बाद से आप इंक्रीज़ करना बंद कर सकते हैं और आप सीधे इसको जितनी भी लेंथ है आपकी उसके अकॉर्डिंग बना लीजिए। अगर आपको शेप इस तरह से चाहिए वी शेप में तो आप इनको इधर इधर से एक एक स्टिच को कम करना स्टार्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी शेप दोनों तरफ से ठीक आ गई है। अब हम इस धागे को बैक साइड एडजस्ट कर देंगे। अब हम इसकी डोरी बनाएंगे कमर पे डालने के लिए। आप चाहें तो डबल धागा भी कर सकते हैं या फिर आप सिंगल चेन से भी बना सकते हैं। देखिए इस तरह से, इस तरह से डोरी बनाकर हम इसमें डोरी डाल देंगे और ये हमारी कान्हा जी की पैंट बनकर कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, ये हमने डोरी डाल दी है और ये हमारी ड्रेस बनकर कंप्लीट हो गई है। अब हम इस ड्रेस का ऊपर का पार्ट बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम ट्वेंटी चेन लेंगे।
उन्नीस, नाइनटीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर इस तरह से हम एक फोर्थ वाली चेन में जाकर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारी तीन की चेन जो है वो भी एक डबल क्रोशिया काउंट हो गई। तो टोटल हमारे ये ट्वेंटी हो गए। अब हम हर चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। उन्नीस हमने चेन ली, तीन चेन लेकर एक डबल क्रोशिया बन गई और फिर उसके बाद हमने ये उन्नीस चेन के ऊपर उन्नीस बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो टोटल हमारे ये बीस डबल क्रोशिया बन जाएंगे। ये देखिए इस राउंड में हम ये एक एक बार डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं इसको। देखिए ये राउंड हमने टोटल बीस डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर लिया है। उन्नीस हमारी चेन थी और एक हमारा ये जो तीन की चेन वाला है ये डबल क्रोशिया बन गया। तो टोटल हमारे फर्स्ट राउंड में बीस डबल क्रोशिया है। अब हम तीन चेन लेंगे और इस तरह से वर्क को टर्न कर लेंगे। अब देखिए हम फर्स्ट वाली चेन में नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट वाली चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। सेम चेन में एक बार और, फिर हम नेक्स्ट वाली चेन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए अब हम हर चेन के ऊपर दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और लास्ट में जो सबसे लास्ट वाली चेन है उसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हम इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए सेकंड राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर हमने हर चेन के ऊपर दो दो बार डबल क्रोशिया बनाई है और फर्स्ट और लास्ट चेन में हमारे पास एक एक डबल क्रोशिया है। तो देखिए अब हम अपना रेड कलर स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने अपना रेड कलर स्टार्ट कर लिया। हम एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद नेक्स्ट वाली चेन के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर से नेक्स्ट चेन पे सिंगल क्रोशिया। देखिए इस राउंड को हमें केवल सिंगल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करना है। इस इस राउंड में हमें कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं करना है। हर चेन के ऊपर एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया के साथ में एक राउंड हमने रेड कलर से बना लिया है और इस धागे को हम यहीं पर कट कर देंगे। अब देखिए हमने ये धागा इधर कट नहीं किया था, अब हम अपना नेक्स्ट राउंड इधर से स्टार्ट करेंगे। देखिए फर्स्ट वाली चेन में जाकर यहाँ पर हम तीन चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन। देखिए अब हम अपना आर्म होल बनाएंगे, तो इसके लिए हमें क्या करना है, पहले हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक हमारी तीन की चेन हो गई, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए एक हमारी तीन की चेन और चार हमने चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बना ली, तो टोटल हमारे पांच डबल क्रोशिया हो गए। देखिए अब हमें क्या करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस चेन को स्किप करना है और इलेवेंथ वाली चेन में जाकर डबल क्रोशिया बनाना है। एक, दो। देखिए यहाँ पर बैक साइड में हम दस चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने टोटल डबल दस डबल क्रोशिया बना लिए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। <clears throat> देखिए इधर हमने दस चेन को स्किप किया था। अब इधर हमें क्या करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, हमें नौ चेन स्किप करके दसवीं चेन में जाकर हमें डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, और इधर हमारे फ्रंट में ये चार डबल क्रोशिया बनेंगे। अब देखिए जब भी हम अपनी ड्रेस आगे स्टार्ट करेंगे तो हमें ये ध्यान रखना है कि जो हमारी बांसुरी वाली साइड होती है वो थोड़ी सी बड़ी बनती है और जो दूसरी साइड है वो हमारी थोड़ी सी छोटी रहती है, क्योंकि एक हाथ में कान्हा जी के बांसुरी है तो इस वजह से उनकी एक साइड थोड़ी सी बड़ी बनती है। तो हमारा जो फ्रंट साइड रहेगा वो हमारी इस साइड रहेगी, इस तरह से। जो भी धागे आपके दिख रहे हैं उनको आप बैक साइड कर दीजिए। देखिए हमारी ये राइट साइड है, अब हमने इसको पलट लिया है तो ये हमारी राइट साइड है। एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया की साइड वाली। तो देखिए यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर नेक्स्ट वाली चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। और हम इस राउंड में सभी चेन के ऊपर दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हमने अपना घेरा जो है वो यहीं से स्टार्ट कर दिया है। अगर आप चोली बड़ी बनाना चाहते हैं तो आप एक राउंड और सिंपल एक एक बार डबल क्रोशिया के साथ में बना सकते हैं, बट क्योंकि ये छोटे कान्हा जी हैं तो इसलिए हम अपना घेरा यहीं से स्टार्ट कर देंगे। तो हम इस राउंड को दो दो डबल क्रोशिया के साथ में कंप्लीट करेंगे और लास्ट वाली चेन के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये राउंड हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब हमें जो अपना पैटर्न स्टार्ट करना है वो राइट साइड से करना होगा। तो देखिए हम एक चेन लेकर धागा यहीं पर कट कर देंगे। देखिए राधा रानी की ड्रेस भी बिल्कुल सेम बनेगी, बस उसमें अंतर ये हुआ कि इधर हमने एक साइड दस चेन स्किप करने के बाद हमने ग्यारहवीं चेन में ये बैक साइड के स्टिच बनाए हैं। वहाँ पर हमें दोनों तरफ दस दस स्टिच को ही छोड़ना है, मतलब नाइन स्टिच को छोड़कर दसवें स्टिच में हमें डबल क्रोशिया बनाना है, दस पीछे रखने हैं। तो हमारे इधर भी ये नाइन चेन बचेंगी, तो उसमें ये हमारी चोली दोनों तरफ से सेम बनेगी। देखिए जैसे कान्हा जी के में हमारी चोली एक साइड से बड़ी है और एक साइड से छोटी है, उसमें हमारी चोली सेम बनेगी और सेम ही ड्रेस बनेगी बिल्कुल। बस kanha ji ki dress ये थोड़ी छोटी बनेगी और राधा रानी की बड़ी बनेगी। देखिए यहाँ से हम अपना धागा स्टार्ट करेंगे, तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेने के बाद फिर हम नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम ये नेक्स्ट वाली चेन में डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए तीन बार हमने डबल क्रोशिया बनाए हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो फोर्थ वाला हमारा ये जिस जिस वाली चेन में हमने डबल क्रोशिया बनाया है उसी वाले डबल क्रोशिया को हमें उठाकर एक बार फ्रंट पोस्ट बनाना है।
ये देखिए ये वाले डबल क्रोशिया को उठाकर और फ्रंट पोस्ट बना लेना है। और फिर से हम ये नेक्स्ट इसी वाली चेन से हम फिर से डबल क्रोशिया स्टार्ट करेंगे। एक, दो और तीन। देखिए यहाँ पर हमारे तीन डबल क्रोशिया हैं स्टार्टिंग में, बट यहाँ पर देखिए एक, दो, दो हमारे डबल क्रोशिया बीच में रह जाएंगे और थर्ड वाले क्रोश-, डबल क्रोशिया को हमें उठाकर फ्रंट पोस्ट लेना है। और फिर से हमें इसी चेन से तीन बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन। देखिए यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बना रहे हैं, बट यहाँ पर हमारे दो स्टिच रह जाते हैं, क्योंकि जिस वाली चेन के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाया है हमें उसी स्टिच को लेकर फ्रंट पोस्ट बनाना होता है। ये देखिए इसी को उठाएंगे और फ्रंट पोस्ट बना लेंगे। इसी तरह से हम अपने इस पूरे राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है और अब हम इसकी बैक साइड आएंगे। तो देखिए बैक साइड हमें क्या करना है, तीन चेन लेंगे। देखिए जो हमारे डबल क्रोशिया थे उनके ऊपर हमें डबल क्रोशिया ही बनाना है। और ये जो इधर हमने जो एक फ्रंट पोस्ट लिया था उसको हमें बैक पोस्ट लेना है। तो देखिए इस तरह से हम पीछे की तरफ से क्रोशिया को डालेंगे और इसको बैक साइड ले लेंगे इस तरह से। देखिए फिर से देखिए जो हमारे सिंपल डबल क्रोशिया आ गए उनको हमें डबल क्रोशिया बनाना है। और देखिए जो फ्रंट पोस्ट था उसको हमें इस तरह से देखिए बैक साइड बैक पोस्ट बना लेना है। इस राउंड में हम कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं करेंगे, बैक, बैक वाले साइड में हमें सेम ही बनाना है।
ये देखिए, जो हमारी फ्रंट पोस्ट जो थी वो हमने बैक पोस्ट लिया तो वो हमारे फ्रंट साइड से फ्रंट पोस्ट ही दिखेगा। इस राउंड को हम इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये हम फ्रंट साइड में आ गए हैं, तो फ्रंट साइड हमें इंक्रीज करना होता है। तो देखिए तीन चेन लेंगे। जो हमारे नॉर्मल डबल क्रोशिया हैं सिंपल वाले, उनके ऊपर हमें डबल क्रोशिया ही बनाना है। देखिए स्टार्टिंग वाले में हम कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं करेंगे, तीन हमारे स्टिच थे तीन ही रखेंगे। फिर ये इसको फ्रंट पोस्ट ले लेंगे। देखिए एक, दो, तीन, और देखिए ये जो हमारा फ्रंट पोस्ट है इस वाली चेन के ऊपर भी हम डबल क्रोशिया बना लेंगे और इसको हम फ्रंट पोस्ट ले लेंगे। तो हमारे ये चार डबल क्रोशिया हो गए इस राउंड में। देखिए पहले हमारे दो थे, फिर हमारी सेकंड वाले रो में तीन डबल क्रोशिया हुए, बैक साइड में हमने कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं किया तो हमारे तीन डबल क्रोशिया थे। इस राउंड में हमारे ये चार डबल क्रोशिया हो जाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, और फिर हम इसको फ्रंट पोस्ट ले लेंगे। देखिए इसी तरह से हम अपना ये राउंड कंप्लीट करेंगे, राइट साइड और इसकी बैक साइड। बैक साइड जैसे हमने ये लास्ट राउंड बनाया था, कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं किया था, फ्रंट पोस्ट को हमने बैक पोस्ट ले लिया था। तो इसी तरह से हम अपने ये दो राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये दो राउंड हमने बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं। तो टोटल हमारे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये हमारे पांच राउंड बन गए। देखिए यहाँ से हमने अपना घेरा स्टार्ट किया है, तो इसके बाद में एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हमें क्या करना है, दो राउंड हम नीचे केवल डबल क्रोशिया के साथ में बनाएंगे, उसमें हम फ्रंट पोस्ट नहीं बनाएंगे। देखिए ये हमारी राधा रानी जी की ड्रेस है, तो इसके लिए हमने क्या किया था, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ पर हमने सात राउंड फ्रंट पोस्ट के साथ बनाए थे और दो राउंड हमने डबल क्रोशिया के साथ में बनाए, और यहाँ पर हमने ये पांच राउंड बनाए हैं, दो राउंड हम डबल क्रोशिया के साथ में बना लेंगे। देखिए इनकी चोली हमने फ्रंट से बराबर रखी है और यहाँ पर हमने देखिए इधर हमारी ये बड़ी है और इधर हमारी ये चोली छोटी है, तो हमें ये कान्हा जी की चोली और इसमें राधा रानी के गाउन में सिर्फ इतना ही अंतर करना होता है। तो देखिए इसके हम दो राउंड डबल क्रोशिया के साथ में बना लेंगे। तो चलिए अब हम अपना ये पैटर्न स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम अपना रेड कलर स्टार्ट करेंगे। ये जो हमारा फर्स्ट वाला लूप है यहाँ से हम अपना धागा स्टार्ट करेंगे।
देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए ये हमने सात चेन बना ली। सात चेन बनाने के बाद हम इसको इस तरह से घुमाएंगे जिससे चेन हमारी सीधी रहे। और अब देखिए हम एक और दो, दो चेन को स्किप करेंगे और थर्ड वाली चेन में जाकर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम क्या करेंगे, इसी नेक्स्ट वाली चेन में जाकर फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। और यहाँ पर अब हमें चार बार सिंगल क्रोशिया बनानी है। दो, तीन, चार। चार सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम फिर से सात चेन लेंगे और फिर से हम इसको इस तरह से घुमाकर एक और दो, दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड वाली चेन में जाकर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। और फिर से नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, चार सिंगल क्रोशिया, सात चेन। और फिर से इसको इसी तरह से हम थर्ड वाली चेन में जाकर सिंगल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट चेन में चार सिंगल क्रोशिया और सात चेन। देखिए इसी तरह से हम अपने इस पूरे पैटर्न को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये हमारी डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गई है। और इस ड्रेस की हम डेकोरेशन, पटका और कैप ये सब हम अपने सेकंड पार्ट में बनाना बताएंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.